नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप सब कुशल पूर्वक होंगे। जय सतगुरु श्री माली जी की जय, जय सतगुरु श्री नाथी राम वाल्मीकि की जय, जय मरी जय मसानी जय शमशान काली। मैं भगत नरेश कुमार पांचाल अपने Mahakali Channel में आप सभी भाइयों का, आप सभी बहनों का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। मैं भगत नरेश कुमार पांचाल आज आप सब भाइयों के लिए माता मदानण को प्रसन्न करने का एक शाबर मंत्र लेकर आया हूँ। इस मंत्र के जरिए माता मदानण को प्रसन्न कर सकते हो, माता मदानण की कृपा प्राप्त कर सकते हो, माता मदानण का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हो। इसको माता मदानण के नाम से भी पुकारा जाता है, माता मसाणी के नाम से भी पुकारा जाता है, शीतला मसाणी के नाम से भी पुकारा जाता है। ठीक है दोस्तों, और ये बहुत ही तीव्र और बहुत ही उग्र शक्ति है। इसको बिना गुरु के ना करे, गुरु की इजाज़त लेकर करे, गुरु के आशीर्वाद से करे, गुरु के साथ रहकर करे। ठीक है दोस्तों, अगर बिना गुरु के करोगे तो अपनी हानि और लाभ के स्वयं जिम्मेवार बनोगे। अब आप मंत्र सुने। ओम गुरु जी मदानण माई मदानण माई, डाके बंगाल से तू आई, भूत प्रेत की तू है माई, राह चौक में है तू है समाई, घर पर तेरी जोत लगाई, लौंग पतासे की तेरी भेंट चढ़ाई, आओ आओ मदानण माई, भगत ने तेरे पुकार लगाई, अपने भगत के बिगड़े काम संवारो मदानण माई, ना संवारो तो नांगे गुरु इस्माइल जोगी की आन, गुरु गोरखनाथ की आन, शब्द साचा पिंड काचा, देखूं मदानण माई तेरे इल्म का तमाशा। यह मंत्र है दोस्तों। मंत्र एक बार और सुन ले। ओम गुरु जी मदानण माई मदानण माई, बंग डाके बंगाल से तू आई, भूत प्रेत की तू है माई, राह चौक में है तू समाई, घर पर तेरी जोत लगाई, लौंग पतासे की भेंट चढ़ाई, आओ आओ मदानण माई, भगत ने पुकार लगाई, अपने भगत के बिगड़े काम संवारो, ना संवारो तो नांगे गुरु इस्माइल जोगी की आन, गुरु गोरखनाथ की आन, शब्द साचा पिंड काचा, देखो मदानण माई तेरे इल्म का तमाशा, सत्य का नाम आदेश। यह मंत्र है दोस्तों। इस मंत्र की कम से कम आपने पांच माला जाप करनी है। पहले माता मदानण के नाम से नौ लाल हरी चूड़ियाँ, नौ लाल चूड़ी और सात पूड़े आटे के गुलगुले मीठे पूड़े, सात रंग की मिठाई, सात पतासे, सात लौंग, सात इलायची, दो मीठे पान और माता का पूरा श्रृंगार और चार मुख्य दीपक माता मदानण के नाम से उसके स्थान पर चढ़ाए। अगर उसका स्थान ना तो खाली मैदान में चढ़ाए। और काले हकीक की माला से इसका जाप करे। काले वस्त्र, काला ही आसन होना चाहिए और कम से कम पांच माला जाप करे। ब्रह्मचर्य का पालन करे। इक्कीस दिन की साधना है। जमीन पर सोना है, मांस मदिरा का सेवन नहीं करना, बीड़ी सिगरेट से दूर रहे। ठीक है, पहले गुरु मंत्र, रक्षा मंत्र, आसन जाप करे, फिर उसके बाद आप इस मंत्र की कम से कम पांच माला जाप करें।
ठीक है, लेकिन इस मंत्र को बिना गुरु के ना करे, गुरु की इजाज़त लेकर ही करे, गुरु के आशीर्वाद से ही करे। अगर बिना गुरु के करते हो तो अपनी हानि और लाभ के आप स्वयं जिम्मेवार बनोगे, इसमें यह ध्यान रखना बस। और ये मंत्र बहुत ही उग्र मंत्र है, बहुत ही तीव्र मंत्र है, इसको सोच समझ कर करें। और माता मदानण की बहुत ही उग्र साधना है, अजमाई हुई साधना है। अगर मेरे किसी भाई को या मेरी किसी बहन को गुरु दीक्षा लेनी है तो हर शनिवार को हरियाणा करनाल में गुरु दीक्षा दी जाती है। हमारी गुरु दीक्षा का पाँच सौ इक्यावन रुपये शुल्क और एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो है, ये आपको लेकर आना पड़ेगा। और इसके अलावा हमारा कोई पैसा, कोई खर्चा, कोई फीस नहीं है, ठीक है दोस्तों। लेकिन हाँ, वही बंदा आए मेरे पास जो गुरु की मर्यादा को समझता हो, जो गुरु की इज्जत को समझता हो। जो लोग गुरु की इज्जत नहीं करते, जो लोग गुरु की मर्यादा को नहीं समझते, वो मेरे पास बिल्कुल भी ना आए। और हाँ, एक बात और कहूँगा, जो लोग कुछ साधना करना चाहते हैं या कुछ ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, वही मेरे पास आए और इसके अलावा कोई ना आए। अगर आपको हमारा चैनल, हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाए करें। और मेरा जो फेसबुक पेज है उसको भी ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। और हाँ, एक बात और कहूँगा मैं आपसे, अगर मेरे किसी भाई की या मेरी किसी बहन की किसी ने गद्दी बांध दी है या संगत रोक दी है, जैसे पहले गद्दी पे खूब पब्लिक आती थी, खूब लोग आते थे, अब नहीं आ रहे, तो वो कृपया एक बार आके मेरे से हरियाणा करनाल में आके मिले। अगर वो हमारे पास नहीं आ सकते, अपने घर में बुलवा सकते हो। आपको सिर्फ गाड़ी का खर्चा देना, जो किलोमीटर के हिसाब से पड़ेगा, बीस रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से गाड़ी का खर्चा पड़ेगा, वो आपको देना पड़ेगा। जो बीस रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से है वो आपको देना पड़ेगा। और इसके अलावा हमारा कोई खर्चा, कोई पैसा, कोई फीस नहीं है, ठीक है दोस्तों। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ और एक नई वीडियो के साथ। जय माँ काली, जय शमशान काली।